नमस्कार मित्रों, आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत है Satya Dharm Gyan YouTube channel पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप किसी से सच्चा प्रेम करते हैं, किसी से मोहब्बत करते हैं, किसी को अपने जीवन में लाना चाहते हैं, किसी को अपनी बात मनवाना चाहते हैं, किसी को अपनी तरफ इम्प्रेस करना चाहते हैं, तो यह उपाय बहुत ही शानदार होने वाला है। अगर आपका प्रेम आपको छोड़कर के जा रहा है, आप दोनों के बीच पहले जैसा प्रेम नहीं रहा है, तो यह उपाय अवश्य कर लीजिए। दोस्तों, इस उपाय को कोई भी किसी के लिए भी कर सकता है, यानी अगर आप पति पत्नी है, प्रेमी प्रेमिका है, या फिर आपका कोई दुश्मन है जो आपको परेशान कर रहा है, या फिर आप जिससे प्रेम करते हैं वह आपको इग्नोर करता है, आपकी बातें नहीं मानता है, तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है कि रिलेशनशिप में रहने के बाद कुछ समय तक रिश्ता अच्छा चलता है, लेकिन धीरे-धीरे करके रिश्ते में दरार आने लगती है और रिश्ता खराब होने लगता है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपका प्रेम हमेशा बरकरार रहे, आपका रिश्ता हमेशा मजबूत रहे, हमेशा वह व्यक्ति आपके बारे में ही सोचे, आपकी ही बातें चलती रहे और वह केवल आपकी ही सुने, आपकी इज्जत करें, आपके लिए सीरियस हो जाए, तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। तो उपाय जानने के लिए वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए और ध्यान से सुनते रहिए। मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहेंगे, अगर आप हमसे अपना कुंडली दिखाना चाहते हैं, किसी समस्या का समाधान पाना चाहते हैं या किसी भी समस्या के लिए उपाय जानना चाहते हैं, तो वीडियो के अंदर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारा नंबर मिल जाएगा। आप दो सौ रुपए की फीस देकर के डायरेक्ट फोन कॉल के थ्रू हमसे परामर्श ले सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं उपाय कैसे करना है। दोस्तों, इस उपाय को आप सप्ताह में किसी भी दिन कर सकते हैं, इसके लिए कोई समस्या वाली बात नहीं है। लेकिन इसे करने का जो समय होगा वह रात्रि का समय होगा, यानी जिस समय आप सोने जाते हैं उस समय आपको यह उपाय करना है। तो आपको क्या करना है, रात को खाना खाने के बाद जब आप सोने जाएंगे उस समय आपको अपना हाथ पैर अच्छे से धो लेना है और स्वच्छ होकर के अपने बिस्तर पर बैठ जाना है। और उसके बाद जिसके लिए भी आप यह उपाय कर रहे हैं उसको अच्छे से याद करना है, उसको अच्छे से सोचना है। लेकिन इस बात का आपको विशेष करके ध्यान रखना है, जब आप उपाय कर रहे होंगे तो आपको बीच में कोई भी टोकना नहीं चाहिए, कोई भी आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, आपको एकदम एकाग्रचित होकर के उपाय करना है। तो उसको अच्छे से सोचने के बाद ग्यारह बार आपको उसका नाम लेना है, यानी जब आप उसे अच्छे से सोच लेंगे उसके बाद उस व्यक्ति का मन ही मन ग्यारह बार नाम लेना है।
और एक मंत्र का 11 बार उच्चारण करना है। मंत्र कुछ इस प्रकार है, इसे ध्यान से सुन लीजिए और वीडियो में भी दिखाया जा रहा है, देख लीजिए। ओम श्री मोहिनी मोहिनी महामोहिनी मोहितु स्वाहा। ओम श्री मोहिनी मोहिनी महामोहिनी मोहितु स्वाहा। दोस्तों, इस मंत्र को आपको मन ही मन बोलना है, यानी पहले मन ही मन उसका 11 बार नाम लेना है और फिर 11 बार आपको मंत्र बोलना है। मंत्र को आपको पहले से ही याद कर लेना है ताकि आपको बोलने में कोई भी समस्या ना हो। मंत्र बहुत सरल है, आप इस मंत्र को बड़ी आसानी के साथ याद कर सकते हैं और अगर आप याद नहीं कर सकते तो देख देख करके भी इसे बोल सकते हैं। दोस्तों, इस उपाय को आपको लगातार तीन दिनों तक करना है। अगर आप इस उपाय को शनिवार के दिन चालू कर रहे हैं तो आपको लगातार तीन दिनों तक यानी शनिवार, रविवार और सोमवार तक करना है और ध्यान रहे रात को सोने से पहले ही उपाय करना है। दोस्तों, यह बहुत ही शक्तिशाली और पवित्र उपाय है। जब आप इसे तीन दिनों तक कर लेंगे तब आप देखेंगे वह सामने वाला इंसान आपकी तरफ आकर्षित होने लगेगा। अगर वह आपका बात नहीं मानता था तो आपकी बातें मानने लगेगा, आपकी इज्जत करने लगेगा और आपका प्रेम पहले की तरह मधुर हो जाएगा। बस आपका इंटेंशन अच्छा होना चाहिए। कोई गलत इंटेंशन से अगर आप इस उपाय को करते हैं, आपकी सोच ही गलत है तो उपाय काम नहीं करेगा। अगर आपकी इंटेंशन सही है, आपका मन पवित्र है और आपके लिए ऐसा करना जरूरी है, तभी आपको यह उपाय करना चाहिए। आपको इसका रिजल्ट जरूर मिलेगा और बहुत अच्छा मिलेगा। तो मित्रों, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।